बदंबे से तारे लपेटे हुए ओ जाने तमन्ना की धर जर ही हो जरा पास आओ तो जैना जाए जरा पास आओ तो जैना जाए हलो एडरों लोकम बैक टो गिटार लजिन गाइस आज हम लोग महमद रफीजी का एक बहुत ही फेमस एन एवर्ग्रीन सौंग का लेसन करेंगे सौंग है बदन पर सितार है जो की काफी बढ़िया गाना है गाइस और आज हम लोग इस सौंग का गिटार कॉट्स और स्क्रीन के लेसन करेंगे एकटम इजी वे में अब आप दो मिंट में इस वीडियो के साथ साथ इस गाने को प्ले करना सीख जाओगे गिटार में और इस गाने को आप गिटार में पूरा सीखने के लिए इस वीडियो को शुरू से लेकर लास्त बज़र देखिए गाइस मेरे साथ आगे भी जूरे रहने के लिए अपने स्क्रीन के रडड़ कालर के सब्सक्काइब बटन पर प्रेस करके मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हो साथी साथ बैल एकन पर गलिक कर दे हैं से कि मेरे आने वाले वीडियो के नॉटिफिकिशन अब तक पहुचते रहें सो गैस सबसे पहले बढ़ते हैं कोर्ट की तरफ और इस गाने को प्ले करने के लिए हमें टोटल चार कोर्ट की ज़रूथ होगी सबसे पहला chord है D minor chord and D minor chord में यह पूरा गना build है guys so the root chord is D minor chord फिर उसके बाद हमें चाहिए F major chord then C major chord and then finally A minor chord okay guys इन चार easy chords की जरुदत होगी हमें इस गाने को play कहने के लिए इन सब के पीछ में अगर थोड़ा difficult है वो है F major chord यह बाला okay आप इसको छोटा भी पकर सकते हो इस तरीके से okay या फिर आप इस तरी छोटा भी पकर सकते हो F7 chord okay guys C major chord से ring and middle finger को हमें एक step नीचे लेके आना है and then उसके बाद first ring को open रखना है okay so यह F7 chord है guys आप इसे भी play कर सकते हो so guys इन 4 chords की जरुदत होगी इस गयाने को play करने के लिए अभी बढ़ने हम लोग strumming pattern की तरफ and strumming pattern इस गयाने का कुछ इस तरीकता अपने play होगा down down up up down up down down up down down up up down up down up down up down up okay chords के साथ मैं आपको play करके बताता हूँ okay so काफी simple and काफी straight strumming pattern है guys सबसे पहले इस strumming pattern में हमें दो down stroke करना है down down okay सबसे पहले हमें दो down stroke कर लेना है guys down down फिर उसके बाद हमें दो up stroke करना है up up okay down down up up down down up up okay फिर इसके बाद आखीर में हमें एक down up का filler add करना है इस strumming pattern के साथ so complete इस तरी के कपले होगा down down up up down up down down up up down up okay total six beat है strumming pattern में down down up up down up down up up down up down up up down up up down up up down up okay और जब आप D minor chord पक्रूए इस तब आप उये टेक ध्यान में रखना है कि आपको six and fifth string को अपने thumb से mute करके रखना है okay guys क्योंकि D minor chord fourth string chord है इस chord में हमें सिर्फ one से लेके four तक string ही अपमें प्ले करना है fifth and sixth string को हमें mute करके रखना है okay so strumming pad के साथ साथ आपका fifth and sixth string play हो सकता है इसलिए आप थम को यहाँ पर mute करके रखना fifth and sixth string को throughs के बाद strumming pad को play केजिए down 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 इस तरीके से करो कर्ए यह वंुद के सच मुद करने के बाद आप करें иля करो अब कॉ crave go करू को है की सिंपल डेर करने करने के बाद आप आप इस तर्मिंग पैंड को काफी एजीली सिख जाओगे अभी इस गाने का कॉर्स पोगेशन और टाइमिंग के अंडिस्टेंडिंग के लिए मैं इस गाने का कबर पे करूंगा और हमेशे की तरह मैं कॉर्स को स्क्रीन में डिस्प्ले करता हूँगा गाई ताकि आप लग देख देखे मेरे साथ प्रेक्टिस कर सको और मेरे साथ प्ले कर सको So let's get started लखेते हुए ओ जाने तमन्ना की धर जर ही हो जरा पास आओ तो जैना जाए हमें जब ना होंगे तो एदल रुबा किसे देख कर हाएं शर्माओगे ना देखोगे फिर तुम कभी आएं ना हमारे बिना रोज घब राओगे बदन पे सितारे लपेते हुए ओ जाने तमन्ना की धर जर ही हो जरा पास आओ तो जैना जाए सरा अपास आओ तो जैना जाए आपको टाइम टू टाइम रेगुलरली मिटे रहेंगे ओकी तो मिलते हैं एक नेक्स वीडियो में तब तर के लिए शुभरात्री जैने